हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजलि, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ऐसा स्नैक्स बनाने वाले हैं ना कि जो कि काफ़ी हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी है। हम इसे सिर्फ ग्रीन वेजिटेबल्स से बनाएँगे और बिलीव मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आपको मैं दिखाऊँगी, ये देखिए कितनी क्रिस्पी है बाहर से और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाली रेसिपी है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली हुई है जिसमें मैंने डाला है दो चम्मच वेजिटेबल ऑयल। इसमें मैंने दो कटे हुए प्याज डाल दिए हैं। अब एक कटी हुई हरी मिर्च डाली है, साथ में हम तीन से चार यहाँ पे लहसुन की कली डालेंगे कटी हुई, और एक चम्मच हम यहाँ पे ग्रेटेड अदरक डालेंगे और इन सबको हम एक मिनट के लिए इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ एक मिनट के लिए हाई फ्लेम में रखते हैं इसे हम फ्राई करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च। यहाँ पे मैंने हाफ शिमला मिर्च ली थी, वन बाई फोर्थ कप कटी हुई शिमला मिर्च है, इसे भी हम डाल देंगे और साथ में प्याज के साथ इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। जब हमारी सब्जियाँ फ्राई हो जाएँगी ना, तब इसमें हम कुछ ग्रीन वेजिटेबल्स डालेंगे। बहुत ही हेल्दी सब्जी की बना रहे हैं हम, बिल्कुल भी हमने इसमें आलू यूज़ नहीं किया है। और इन सबको डाल देंगे। देखिए यहाँ पे मैंने लिया एक कप कटा हुआ, मैंने यहाँ पे कैबेज लिया हुआ पत्ता गोभी, और यहाँ पे मैंने सलगम लिया हुआ है one by fourth cup, half cup मैंने गाजर कटा हुआ डाला है, ग्रेटेड गाजर है। और यहाँ पे मैंने वन बाई फोर्थ कप यहाँ पे लिया हुआ मटर, और साथ में मैंने यहाँ पे डाला है sweet corn one by fourth cup. इन सभी को हम अच्छे से मिलाते हुए फ्राई करेंगे। और एक बात मैं आपको बताती हूँ, इसमें मैंने आलू मिक्स नहीं किया है, ये आप शुगर पेशेंट को बहुत आराम से दे सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और बहुत ही हेल्दी नाश्ता है यह।
इस तरह से एक मिनट फ्राई करते करते उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले मिलाएँगे। और देखिए अब हम इसमें मिलाने वाले हैं नमक। तो यहाँ पे मैं एक छोटी चम्मच से नमक डाल रही हूँ। वन बाई फोर चम्मच हम डालेंगे हल्दी, वन बाई फोर चम्मच डालेंगे चाट मसाला, वन बाई फोर चम्मच डालेंगे गोलकी, और यहाँ पे वन बाई फोर टीस्पून हम डाल रहे हैं लाल मिर्च, और गरम मसाला डाला है वन बाई फोर टीस्पून। इन सभी मसालों को अच्छे से हम इस सब्जी के साथ मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पे इन सभी मसालों को अच्छी से हम तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे और आप देखिएगा करते करते सॉफ्ट हो जाते हैं। हमारे मसाले बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब आप देख सकते हैं पे मैंने पानी लिया हुआ है, ब्रेड लिया हुआ है। मैं ब्रेड के साइड को मैंने हटा दिया है। इस तरह से हम ब्रेड को डिप करेंगे और इस तरह से अच्छे से इसके पानी को निचोड़ के निकाल लेंगे। अब स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है और इसमें एक चम्मच स्टफिंग हम इस तरह से डालेंगे और इस तरह से इसे राउंड शेप हम देते जाएँगे। तो इस तरह से आसान, देखिए थोड़ी सी हमें प्रोसेस के साथ करना होगा ना, तुरंत से आ, नहीं होता है कोई भी चीज़। तो इस तरह से धीरे धीरे हमें इसे राउंड शेप देना है ताकि मसाला जो है ना अंदर का स्टफिंग वो बाहर नहीं आए। और इस तरह से एक शेप देते हुए सर्कल दो चाहे ओवल दो, जो भी आपको पसंद हो, हमें राउंड शेप में दे रही हूँ। इस से कर लेंगे और एक प्लेट में इसे हम रख लेंगे।
इस तरह से हम फिर से दूसरी स्लाइस लेंगे और इसे पानी में डिप करेंगे और इसके पानी निकाल लेंगे हम और फिर से स्टफिंग रखेंगे इसमें हम और इस तरह से करते हुए इसे अच्छे से हम राउंड शेप दे देंगे। और आप देख सकते हैं, देखिए इस तरह से शेप आ गया ना, तो इस तरह से इसे भी हम साइड में रख देंगे और ऐसे करके हम सभी ब्रेड को कर लेंगे। ये देखिए मैंने कर लिया ना। अब हम गैस के पास आ गए हैं। मैंने एक पैन में पहले से ही तेल को गर्म करके रखा हुआ था, ये वेजिटेबल ऑयल है, और इसमें हम सभी को डाल देंगे। हम सेलो फ्राई कर रहे हैं तो इस तरह से सारे ब्रेड रोल को डाल देंगे और इसे हम फ्राई करेंगे। फ़िलहाल हाई फ्लेम में रख के मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब लो फ्लेम में रखते हुए इसे हम सेकेंगे ताकि अंदर तक ये अच्छी से सिक जाए। हाई फ्लेम में एक बार डालने से क्या होता है ना, ऑयली ऑयली जैसा आपका आ, ये जो ब्रेड रोल है वो नहीं होगा, ड्राई ड्राई जैसा बने सा बनेगा, क्योंकि ऑयली ऑयली अच्छा नहीं लगता खाने में। जब आप इसे निकालेंगे तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने इसे ऑयल में फ्राई किया हुआ है। तो इस तरह से लो फ्लेम में रखते हुए दो मिनट लगेंगे, ज़्यादा नहीं लगते, दो से तीन मिनट और करते हुए इसे हम चारों तरफ पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए चारों तरफ परफेक्ट ये हमारे फ्राई हो चुके हैं। इसे हम अब एक प्लेट में निकाल लेंगे और मैं आपको दिखाऊंगी कि बिल्कुल भी आप देखिए कि बिल्कुल भी ड्राई बने, एकदम से ऑयली ऑयली नहीं बनते हैं। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए इसकी स्टफिंग कितनी अच्छी है, देख सकते हैं अंदर से कितनी अच्छी स्टफिंग हुई है। बहुत ही हेल्दी है, आप इसे कभी भी बना सकते हैं। बाहर से तो एक क्रिस्पी और अंदर से मुंह में घुल जाने वाले सॉफ्ट बने हैं। तो इस तरह से देखिए हमने इससे प्लेटिंग कर लिया है और काफ़ी अच्छा ही हमारी रेसिपी बनके तैयार है, स्नैक्स रेसिपी है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले।
और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि ऐसे मैं नई रेसिपी लाती रहती हूँ और चाहती हूँ कि आप तक सबसे पहले पहुँचे।